फ्रेंड्स, आज हम बात कर रहे हैं Burnpur Cement लिमिटेड की। 1986 से ये कंपनी वर्क कर रही है, स्मॉल कैप कंपनी है, मार्केट कैप मात्र 46 करोड़ का है। सीमेंट सेक्टर के लिए कंपनी काम करती है। बहुत छोटा सा पैनी स्टॉक है जो एक सीमेंट सेक्टर से जुड़ा हुआ है। इस कंपनी ने एक साल के अंदर ही 100% से ज़्यादा रिटर्न प्रोवाइड किया हुआ है। बट इसके ओवरऑल फंडामेंटल को अगर आप देखेंगे तो फंडामेंटल बहुत ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है, एक छोटा सा पैनी शेयर है, रिस्क की संभावनाएं बहुत ज़्यादा हैं। बट अगर कंपनी के रिटर्न्स को देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव देखने को मिल रहे हैं। कंपनी का रिटर्न एक महीने में ही 27% से ज़्यादा निकल के आया है लास्ट मंथ में। वहीं एक साल की अगर बात करें तो 104% से ज़्यादा का रिटर्न दिया है। तो क्या इस स्टॉक में निवेश करना चाहिए या इस स्टॉक से दूर रहना चाहिए, कैसा इसका रहने वाला है आगे का फंडामेंटल, और वो सारी चर्चा करने वाले हैं विस्तार से, वीडियो में आखिरी तक बने रहिएगा। फ्रेंड्स, Burnpur Cement की बात करें तो पीएनबी से काफ़ी बड़ा लोन चल रहा है इनके ऊपर, जो 50 करोड़ से ज़्यादा का है, जिसके एनपीए की रिकवरी के लिए कंपनी ने, पीएनबी बैंक ने एआरसी बनाने की भी योजना बना ली है, जिससे वो अपने लोन को रिकवर कर सकें। कंपनी लोन डिफ़ॉल्ट करती रहती है और कंपनी के ऊपर बहुत सारा कर्जा है प्रेजेंट में। कंपनी की ज़्यादातर होल्डिंग्स मार्केट में गिरवी रखी हुई हैं। कंपनी ने बाहर से काफ़ी ज़्यादा कर्जा उठा रखा है। कंपनी के अगर फंडामेंटल को देखेंगे वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है। कंपनी का अगर नेट लॉस देखेंगे तो इस समय काफ़ी ज़्यादा कंपनी घाटे में है, 282 करोड़ से ज़्यादा का घाटा है कंपनी का। अट्ठावन करोड़ का घाटा कंपनी ने लास्ट फाइनेंशियल ईयर का रिजल्ट जो पेश किया है उसमें देखने को मिला है। और कंपनी का जो क्वार्टर फोर का रिजल्ट आया है वो भी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग देखने को नहीं मिल रहा है। कंपनी के फाइनेंशियल ट्रेंड को देखेंगे, कंपनी का जो प्रॉफिट है वो बिल्कुल निकल के नहीं आ रहा है। लास्ट के पाँच ईयर का अगर आप रिटर्न देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा घाटा देखने को मिल रहा है। 2020 में 130 करोड़ से ज़्यादा घाटा था कंपनी के ऊपर, 2021 में 80 करोड़ के आसपास का घाटा था। वहीं ये घाटा कम होकर 2022 में अट्ठावन करोड़ के आसपास का रह गया है। बट कंपनी अभी भी ओवरऑल काफ़ी ज़्यादा घाटे में, हालांकि कंपनी का घाटा ईयर बेस कम होता हुआ दिख रहा है, बट रेवेन्यू में शानदार ग्रोथ देखने को मिल रही है। कंपनी का जो रेवेन्यू निकल के आया है फाइनेंशियल ईयर 21-22 का 200 करोड़ से ज़्यादा का है, जो लास्ट के फाइनेंशियल ईयर से अगर आप कंपेयर करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव देखने को मिलेगा आपको। यानी इस कंपनी में अगर लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड किया जाएगा तो काफ़ी अच्छा रिटर्न ये स्टॉक प्रोवाइड करता हुआ दिख सकता है। कंपनी का स्टॉक जिस तरह से फिलहाल अभी मूव कर रहा है, पॉजिटिव में ट्रेंड करता हुआ दिख रहा है। अगर लॉन्ग टर्म का माइंडसेट है तो इस स्टॉक में आप निवेश कर सकते हैं। शॉर्ट टर्म का नजरिया है तो थोड़ा सा इस स्टॉक में निवेश करने के से बचें, क्योंकि स्टॉक का फंडामेंटल बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फिलहाल नहीं देखने को मिल रहा है। कंपनी के पी रेशियो को देखेंगे तो माइनस ज़ीरो पॉइंट सेवन एट देखने को मिलेगा, यानी कंपनी का जो पी रेशियो निकल के आ रहा है वो माइनस में है इस समय। सेक्टर पी इसका 13.40 देखने को मिल रहा है, सेक्टर पीवी इसका 2.69 है। वहीं पीवी रेशियो की बात करें वो भी माइनस में है, माइनस ज़ीरो पॉइंट टू वन देखने को मिल रहा है। कंपनी किसी तरह का डिविडेंड ऑफर नहीं करती है। कंपनी का जो सेक्टर डिविडेंड निकल के आता है वो 2.33% निकल के आता है, यानी ओवरऑल कंपनी का जो फंडामेंटल है बहुत स्ट्रांग नहीं है, काफ़ी ज़्यादा वीक देखने को मिल रहा है।
कंपनी का stock price last working day में पाँच रुपये सैंतालीस पैसे के आसपास ट्रेड कर रहा था। लास्ट वर्किंग डे में चार पैसे की बढ़त देखने को मिली थी इस स्टॉक के अंदर। कंपनी का जिस तरफ से ट्रेडिंग वॉल्यूम देखने को मिला था, करीब पचानवे हज़ार से ज़्यादा का वॉल्यूम हुआ था और पूरी डिलीवरी उठाई गई थी। डिलीवरी का जो परसेंटेज निकल के आया था हंड्रेड परसेंट के आसपास का था। कंपनी के अगर क्वार्टर के रिजल्ट को देखेंगे आप तो काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखने को मिलेगी। मार्च क्वार्टर में कंपनी का जो नेट इनकम था वो इकतालीस परसेंट डाउनफॉल था, उससे थोड़ा सा रिकवर जरूर हुआ था इस बार नेट इनकम, बट अब ये ओवरऑल माइनस में देखने को मिला था। थर्टी फोर परसेंट से ज़्यादा माइनस में था कंपनी का नेट इनकम। वहीं टोटल एक्सपेंसेस की बात करें तो तैंतीस परसेंट से ज़्यादा की गिरावट देखने को मिली थी। कंपनी का ई बी I T जो है वो भी लास्ट के क्वार्टर से काफ़ी ज़्यादा बढ़ता हुआ दिखा था, माइनस ज़ीरो पॉइंट थ्री थ्री देखने को मिला था। कंपनी के अगर जून क्वार्टर को आप ईयर ऑन ईयर बेस पे देखेंगे तो रेवेन्यू में 12 परसेंट से ज़्यादा की गिरावट देखने को मिलेगी। नेट इनकम में एक परसेंट से ज़्यादा की ग्रोथ देखने को मिलेगी। हालांकि नेट इनकम कंपनी की माइनस में थी, बट लास्ट ईयर से अगर कंपेयर करेंगे तो घाटा इस ईयर में थोड़ा कम देखने को मिलेगा। अर्निंग पर शेयर भी माइनस में है, बट लास्ट ईयर से कंपेयर करने पे वो भी थोड़ा सा ऊपर देखने को मिल रहा है। वन पॉइंट एट नाइन परसेंट की ग्रोथ देखने को मिली है लास्ट ईयर से कंपेयर करने पे। नेट प्रॉफिट मार्जिन में बड़ी गिरावट देखने को मिली है, बारह परसेंट से ज़्यादा का डाउनफॉल देखने को मिला है जून क्वार्टर के रिजल्ट में। कंपनी के स्टॉक प्राइस की बात करें तो ये इस स्टॉक प्राइस ने एक साल के अंदर 105 परसेंट से ज़्यादा का रिटर्न दिया है। कंपनी का जो बावन वीक का लो है वो दो रुपये पचपन पैसे का है, जो हाई है वो आठ रुपये पचास पैसे का है। स्टॉक प्राइस प्रेजेंट में पाँच रुपये पैंतीस पैसे के आसपास ट्रेड करता हुआ लास्ट वर्किंग डे में देखने को मिला है। तो इस स्टॉक में इस लेवल पर अगर निवेश करने की योजना है आपकी, पिक करना चाहते हैं इसके अंदर, तो ये एक रिस्की स्टॉक है। ये इस माइंडसेट के साथ इस स्टॉक में निवेश करेंगे, ये एक रिस्की स्टॉक है, कभी भी गिरावट में देखने को मिल सकता है। बट अगर इसमें लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करेंगे तो ही ये रिजल्ट आपको थोड़ा सा पॉजिटिव में देता हुआ दिख सकता है। कंपनी के अब तक के रिटर्न को अगर आप देखेंगे तो एक महीने में 27 परसेंट से ज़्यादा का रिटर्न निकाल के दिया है इस कंपनी ने। तीन महीने में ढाई परसेंट से ज़्यादा का रिटर्न है, एक साल में 105 परसेंट का रिटर्न है, तीन साल में 214 परसेंट का रिटर्न है, पाँच साल में इस स्टॉक में 27 परसेंट से ज़्यादा की गिरावट देखने को मिली। यानी इस स्टॉक में अगर लॉन्ग टर्म के माइंडसेट के साथ निवेश किया जाता है तो ये स्टॉक अच्छा रिटर्न प्रोवाइड करता है। बट ये रिटर्न तभी अच्छा प्रोवाइड करता है जब आप सही समय पे इसमें प्रॉफिट बुक करते हैं। अगर इस लेवल पे आप इस स्टॉक में निवेश करना चाहते हैं तो लॉन्ग टर्म के माइंडसेट के साथ इसमें निवेश कीजिए। बट अगर आपको ये स्टॉक प्रॉफिट में दिखता है, पाँच, दस या पच्चीस परसेंट से ज़्यादा का प्रॉफिट देता हुआ ये स्टॉक मिलता है, तो इसमें से आपको प्रॉफिट बुक जरूर करते रहना चाहिए, तभी आपको इस स्टॉक में रुकने का मज़ा आएगा। क्योंकि ये एक पैनी स्टॉक है, बहुत ज़्यादा रिस्की स्टॉक है। अगर निवेश करते हैं तो जोखिम तो बना रहता है इसमें, बट ये स्टॉक रिटर्न भी काफ़ी अच्छा प्रोवाइड करता हुआ दिखता है। होल्डिंग्स की अगर बात करें तो प्रमोटर्स के पास 27 परसेंट से ज़्यादा की होल्डिंग है। लास्ट के क्वार्टर से इस बार होल्डिंग प्रमोटर्स की कम हुई है। लास्ट के क्वार्टर में कंपनी के पास 27.57 परसेंट की होल्डिंग थी, इस क्वार्टर में मात्र 27.29 परसेंट की होल्डिंग देखने को मिल रही है। और सबसे ज़्यादा होल्डिंग इस बार कंपनी की गिरवी हो गई है। लास्ट के क्वार्टर से काफ़ी ज़्यादा होल्डिंग गिरवी हुई है और कंपनी की 92.76 परसेंट होल्डिंग गिरवी है, यानी कंपनी की ज़्यादातर होल्डिंग गिरवी है और मार्केट से काफ़ी ज़्यादा कर्जा कंपनी ने उठा रखा है। कंपनी के अंदर किसी भी तरह का एफ I D I या म्यूचुअल फंड्स का निवेश नहीं है। बाकी बची हुई सारी होल्डिंग रिटेल इन्वेस्टर्स के पास है, यानी जोखिम भरा ये शेयर है क्योंकि ज़्यादातर होल्डिंग इसकी मार्केट में गिरवी रखी हुई है और कंपनी के ऊपर जब तक इतना ज़्यादा बर्डन है, कर्जा है, तब तक कंपनी की स्टॉक प्राइस में बहुत अच्छी ग्रोथ होती हुई देखने को नहीं मिल सकती है। कंपनी के अगर फाइनेंशियल ट्रेंड स्कोर को देखेंगे तो जो स्कोर लास्ट के थ्री मंथ पहले फोर पे ट्रेड करता हुआ दिख रहा था वो इस समय माइनस थ्री पे आ गया है। हालांकि इस स्टॉक प्राइस में जिस तरह की थोड़ी सी ग्रोथ देखने को मिल रही है, जिसकी वजह से फाइनेंशियल ट्रेंड स्कोर थोड़ा सा पॉजिटिव में मूव करता हुआ दिख रहा है। प्लस टू पे इस समय ये फिलहाल रन करता हुआ दिख रहा है, बट जिस हिसाब से स्टॉक का फंडामेंटल है बहुत ज़्यादा वीक फंडामेंटल है। स्टॉक जितना ज़्यादा आपको डीप में मिलता है, अगर इसमें बाइंग करेंगे लॉन्ग टर्म के साथ तो अच्छा रिटर्न ये स्टॉक प्रोवाइड कर सकता है। बट जिस तरह से अभी फिलहाल फाइनेंशियल ट्रेंड इसका देखने को मिल रहा है, बहुत ज़्यादा ग्रोथ होने की संभावनाएं लॉन्ग टर्म में ही देखने को मिल रही हैं। बस शॉर्ट टर्म में किसी तरह का कोई खास रिटर्न आता हुआ नहीं दिख रहा है। इसके अंदर अगर आपको बने रहना है तो लॉन्ग टर्म के माइंडसेट के साथ ही इसमें निवेश करिए। फ्रेंड्स, ये वीडियो मैंने सिर्फ आपकी नॉलेज पर्पस बनाया है। किसी भी तरह का निवेश करने से पहले अपने Financial Advisor की सलाह जरूर ले लें। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट करके जरूर बताइएगा। फ्रेंड्स, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।